अस्सलामुअलैकुम टू ऑल ऑफ you. तो साथियों कैसे आप सब लोग। आज आप लोगों का एक स्पेशल सा छोटा सा टेस्ट लिया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम ओरिजिनल सा क्वेश्चन पेपर करने वाले हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी का, KULHAPUR का ही रहने वाला है। तो देखते हैं कि इसमें आपका स्कोर कहां तक जा पहुंचेगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको टारगेट देता हूं। जी हाँ, आज का जो पेपर होगा टारगेट पेपर होगा। इसमें हम जितने भी प्रश्न करेंगे सारे के सारे आपको सही करने हैं। तो 15 जनवरी को जिनका एग्जाम होने वाला है, तो देखते हैं कि इस पेपर में आप कितना जमा पाओगे, अपना स्कोर कितना कर पाओगे। तो चलिए ज्यादा टाइम पे वेस्ट नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली अपने क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। यहां पे आप देख सकते हो कि सबसे पहला प्रश्न आप देख सकते हो क्या पूछा गया है, which place is known as roof of the world. जल्दी से बताइए इनमें से किस प्लेस को रूफ ऑफ the world के नाम से जाना जाता है। तिब्बत, चाइना, आंध्र प्रदेश या यहाँ पे क्या है चौथा ऑप्शन ये दिखाई नहीं दे रहा है, चलो जाने देते हैं उसको। लेकिन यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा तिब्बत। ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। रूफ ऑफ the world के नाम से किसे जाना जाता है? तिब्बत को जाना जाता है। इसके बाद आप देख सकते हो दूसरा प्रश्न यहाँ पे, which of the following river originate from Amarkantak. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सा रिवर है जो कि अमरकंटक से ऑरिजिनेट होता है। महानदी, सोना रिवर, गोदावरी या नर्मदा। तो यहां पे अगर मैं डी पार्ट की बात करूं दैट्स नर्मदा हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तीसरे प्रश्न पे, who appoints attorney general of India. आपको बताना है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, गवर्नर, चीफ जस्टिस, प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर। तो प्रेसिडेंट जो है इसे अपॉइंट करता है, that is C part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Fatehpur Sikri was built by. आपको बताना जो फतेहपुर सिकरी है ये जो शहर है किसके द्वारा बनवाया गया है, बाबर, हुमायूं, अकबर या शाहजहां। तो यहां पे C part that is Akbar हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे हम आ जाते हैं। On which day international day of non violence is observed. आपको बताना है जो इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे है उसे कब ऑब्जर्व किया जाता है, सेकेंड अक्टूबर, थर्ड जनवरी, 22 मार्च या 10 दिसंबर। तो यहां पे अगर मैं बात करूं सेकेंड अक्टूबर की, that is a part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number 6, Indian currency notes are printed in which city. आपको बताना है जो इंडियन करेंसी नोट्स है वो किस सिटी में प्रिंट की जाती है, मुंबई, नागपुर, दिल्ली या नासिक। तो इन्हें जो है नासिक में प्रिंट किया जाता है, that is D part हमारा राइट आंसर होगा।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which year is the third battle of Panipat was fought. आपको बताना जो पानीपत का तीसरा युद्ध है वो कब लड़ा गया? 1739, 1757, 1707 या 1761। तो यहाँ पे अगर मैं डी पार्ट की बात करूं that is 1761 हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि थर्ड बैटल ऑफ पानीपत 1761 को लड़ी गई। और आपको बताना है कि किन दो रूलर्स के बीच में ये बैटल लड़ी गई और इस बैटल में किसने किसको हराया, ये भी आप पॉइंट अच्छी तरह से बताओगे, वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में लास्ट में आंसर करोगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 8, where is the headquarter of UNO. सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है, UNO stands for United Nation Organisation. इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। बिल्कुल ए पार्ट ही हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, who among the following is known as lady with lamp. आपको बताना है कि इनमें से जो है लेडी विथ लैंप के नाम से किसे जाना जाता है? अन्नी बेसेंट, सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी या फ्लोरेंस नाइटिंगेल। तो यहां पे अगर मैं डी पार्ट की बात करूं that is Florence Nightingale हमारा राइट आंसर होगा। इसे जो है लेडी विथ लैंप के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आ जाते हैं हम 10वें नंबर क्वेश्चन पर, who was the author of the book my experiments with truth. तो जल्दी से बताइए माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के नाम से जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई, इसके ऑथर कौन है? महात्मा गांधी, तारा अली बेग, इसके बाद आप देख सकते हो कि मौलाना अब्दुल कलाम या गोविंद, यहाँ पे क्या है पता नहीं यहाँ पे क्या लिखा गया है, चलो कोई बात नहीं, लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा Mahatma Gandhi, M K Gandhi. I hope कि सभी क्वेश्चन आपको आ रहे होंगे, सारे के सारे प्रश्न आपके जहन में आ रहे होंगे। यहाँ पे सारा का सारा टारगेट आपको कंप्लीट करना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। तो यहाँ पे अपने टारगेट को जमाए रखना, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करना है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं, who appoints the governor of Indian states. तो गवर्नर जो है इंडियन स्टेट का किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? Vice president, president, prime minister या यूनियन कैबिनेट। तो यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, that is B part हमारा राइट आंसर होगा। चलिए बताइए गीता, ठीक है ना, भगवत गीता तो किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास, वाल्मीकि, वेदव्यास या कृष्णा। तो यहां पे अगर मैं बात करूं डी पार्ट की, that is Vedvyas के द्वारा लिखी गई है, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, besides India, Pakistan and Sri Lanka, which other Asian country has the rupee as its currency. आपको बताना है इनमें से वो कौन सा देश है, इनमें से वो कौन सी कंट्री है इंडिया, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा जिसकी करेंसी जो है रुपी है। सबसे पहले आपको नोट डाउन कर लेना है, इंडिया की अगर मैं बात करूं इसकी करेंसी भी रुपी है, पाकिस्तान की करेंसी भी रुपीज है और श्रीलंका की करेंसी भी रुपीज है, और साथ ही साथ नेपाल की करेंसी भी को भी रुपीज ही कहते हैं। That mean C part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए यहां पे अगर मैं बात करूं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number 14, who composed the famous song सारे जहां से अच्छा। तो जो फेमस सॉन्ग है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, ये किसके द्वारा कंपोज किया गया है? मोहम्मद इकबाल के द्वारा, ठीक है ना, यहाँ पे इकबाल होगा, तो ये आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना है। बी पार्ट इसका राइट आंसर होगा। चलिए बताइए इसके बाद next question, who founded Mughal dynasty in India. India में मुगल डायनास्टी किसके द्वारा फाउंड की गई? फर्स्ट बैटल ऑफ पानी के पानीपत के बाद 1526 में लड़ी गई। तो यहाँ पे जो है बाबर ने फाउंडेशन डाली मुगल एम्पायर की, that mean A part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं हम सेक्शन बी पर, that is general science के पोर्शन पे। यहाँ पे देखिए एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। Who which of the following is the heaviest ray, आपको बताना है कि इनमें से जो है हेवीएस्ट रे कौन सी है, beta ray, gamma ray, X ray या अल्फा रे। तो यहाँ पे D part that is alpha ray हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आपको बताना है केमिकल फार्मूला क्या है लाफिंग गैस की। लाफिंग गैस की केमिकल फार्मूला आपसे पूछी गई है। चलिए जल्दी से आंसर करें। यहां पे अगर मैं बात करूं chemical formula of laughing gas की, that is N2O, ठीक है ना, N2O। तो यहां पे ए पार्ट ही हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद यहां पे देखिए BCG vaccine is used for the prevention of, आपको बताना है जो बीसीजी वैक्सीन है इसका यूज जो है किसकी ट्रीटमेंट के लिए किया जाता है, ट्यूबरकुलोसिस, प्लेग, डेंगू या टाइफाइड। तो ट्यूबरकुलोसिस यहाँ पे ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और आपके लिए क्वेश्चन है, आपको मुझे बताना है बीसीजी ये जो वैक्सीन है इसमें जो बीसीजी है इसका फुल फॉर्म क्या है, ये आप मुझे बताओगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which vitamin give strength to bones. तो हड्डियों को मजबूती किस विटामिन से मिलती है? Vitamin D, vitamin B, sorry vitamin D, vitamin C, vitamin A या विटामिन बी। देखिए सबसे पहले आपको नोट डाउन कर लेना है, विटामिन ए की डिफिशियंसी की वजह से नाइट ब्लाइंडनेस होती है, विटामिन डी की, विटामिन बी की डिफिशियंसी की वजह से बेरी बेरी डिजीज होती है, और विटामिन सी की डिफिशियंसी की वजह से स्कर्वी डिजीज होती है, और विटामिन सी को जो है एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पे अगर मैं विटामिन डी की बात करूं, विटामिन डी जो है मैं बहुत बार ये पॉइंट कह चुका हूं, इसे सनशाइन विटामिन के नाम से भी जाना जाता है, और इससे जो है हड्डियों को मजबूती मिलती है और सनलाइट से इसकी प्राप्ति होती है, और इसकी डिफिशियंसी की वजह से ऑस्टोमलेशिया भी होता है, रिकेट्स भी होता है।
रिकेट्स चिल्ड्रन में होता है जिसे ब्रिटल बोन डिजीज के नाम से भी जाना जाता है, ऑस्टियोमलेशिया एडल्ट्स में होता है, ये आप अच्छी तरह से याद रख लेना। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है इनमें से नोबल गैस कौन सा है, कौन सा नहीं है। देखिए यहाँ पे अगर मैं हीलियम की बात करूं, इसकी जो सिंबल है वो है एच ए, आर्गन की जो सिंबल है वो है ए आर और नियान की जो सिंबल है वो है एन ई। तो ये तीनों के तीनों क्या है, नोबल गैसेस है। लेकिन ऑक्सीजन जिसे डिनोट किया जाता है ओ से, ये नोबल गैस नहीं है, तो ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए question number 21, haemoglobin in the blood is a complex protein rich in. तो यहां पे अगर मैं बात करूं हीमोग्लोबिन, इसमें ज्यादातर क्या देखने को मिलता है, आयरन देखने को मिलता है, दैट इज डी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि।